नमस्कार दोस्तों, आप सभी का Intelligent Investment चैनल में स्वागत है। तो आज के वीडियो में देखेंगे 7 March cryptocurrency Analysis, कौन सी cryptocurrency आपको बाय करनी है, फिर होल्ड करनी है, फिर सेल करनी है, इसकी पूरी इन्फॉर्मेशन आज के वीडियो में देखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। जो मैं cryptocurrency आपको बताने जा रहा हूँ उसकी बाय प्राइस और सेल प्राइस लिख लीजिए, या फिर उसी प्राइस में आपको बाय और सेल करना है, वो भी ट्वेंटी फोर आवर्स में। तो चलिए बिना टाइम गवाए वीडियो शुरू करती है। तो फर्स्ट हम देखेंगे बिटकॉइन। तो बिटकॉइन की प्राइस यहाँ देखेंगे, बीटीसी बाइंग प्राइस कितनी है, बाइंग प्राइस अराउंड आपकी रहेगी थर्टी फाइव से अराउंड थर्टी सिक्स के अराउंड बाई कीजिए, यानी करंट प्राइस से थोड़ा डाउन ही आपको बाई करना है, चलेगा। और सेलिंग का टारगेट रखना है थर्टी एट से फोर्टी के अराउंड, थर्टी एट में आसानी से बिटकॉइन ट्वेंटी फोर आवर्स में जाएगा। नेक्स्ट जो है वो है इंजन यानी ई एन जे। तो जैसे मैंने पिछले वीडियो में कहा था कि यहाँ सेलिंग होगी और यहाँ से बाइंग होगी, तो बाइंग का टारगेट रखिए एट्टी से एट्टी फाइव के अराउंड बाइंग करना शुरू करिए, और सेलिंग का टारगेट रखिए नाइन्टी फाइव टू वन हंड्रेड टेन के अराउंड, आसानी से करेंसी जाएगी। तो फिलहाल टेन परसेंट डाउन और फाइव परसेंट डाउन के हिसाब से आप बाई कीजिए। नेक्स्ट जो करेंसी है वो कार्दानो ए डी ए का हम बात करेंगे। तो जैसे मैंने कहा था कि इसकी बाइंग प्राइस होनी चाहिए अराउंड एट्टी टू डाउन सेवेंटी का टारगेट रखिए, ट्वेंटी फोर आवर्स में एट्टी तक नीचे जाएगा, बाय कर सकते हो। और सेलिंग का टारगेट रखिए एट्टी फाइव से लेकर नाइन्टी फाइव के अराउंड, अगर मार्केट बढ़ता है तो नाइन्टी फाइव भी क्रॉस कर सकता है। तो आगे की करेंसी वो है मैटिक। जैसे मैंने पिछले वीडियो में कहा था कि डेफिनेटली मैटिक सेवनटीन सिक्सटीन के नीचे जाएंगी, तो आपकी बाइंग प्राइस होनी चाहिए फिफ्टीन फोर्टीन और डाउन का ट्वेल्व का टारगेट है। फोर्टीन प्राइस टच की कर गई तो इस प्राइस में जिन्होंने लिया उनका प्रॉफिट हुआ। तो सेलिंग का टारगेट क्या है, सेलिंग का टारगेट है एटीन से ट्वेंटी के अराउंड। ये करेंसी आसानी से यहाँ मूवमेंट देगी, इसी प्राइस में आपको सेल करना है। नेक्स्ट जो करेंसी है वो इथेरियम। तो जैसे मैंने कहा था कि वन वन टेन से वन वन फिफ्टीन के अराउंड बाइंग फर्स्ट टारगेट रखिए, वन वन टेन से वन वन फिफ्टीन के अराउंड बाइंग प्राइस रखिए, और सेलिंग का वन ट्वेंटी से लेकर वन ट्वेंटी फाइव के अराउंड फर्स्ट हाफ का मैं बता रहा हूँ, वहाँ से सेल करिए। यानी यहाँ सेलिंग ज़्यादा होगी फर्स्ट हाफ में और यहाँ बाइंग, यहाँ बाइंग होगी, और इस मूवमेंट में तीन बार आपको ट्रेड करने का मौका मिल सकता है। नेक्स्ट जो करेंसी है वो है ट्रॉन। ट्रॉन में इतनी मूवमेंट नहीं आई है, लेकिन जैसे मैंने कहा था कि दोनों टारगेट हिट हुए, लेकिन ट्वेंटी फोर आवर्स से थोड़ा बहुत टाइम लग गए। जैसे मैंने कहा था कि सेलिंग प्राइस फोर टू फोर पॉइंट फाइव के अराउंड जाएगी, सॉरी, और बाइंग प्राइस रहती है थ्री से लेकर थ्री पॉइंट फाइव के अंदर आपको बाय करना है। ट्वेंटी फोर आवर्स में इतनी मूवमेंट होती है, इसी प्राइस में आपको बाय और सेल करना है।
ये देखिए ज़्यादा करेंसी में इसलिए बता रहा हूँ कि कोई करेंसी अपने प्राइस से ज़्यादा होती है फिर लो होती है, तो आप जैसे मैंने प्राइस के हिसाब से आपको बताया, जो भी करेंसी उस प्राइस में आपको बाय करना है, इसलिए मैं ज़्यादा से ज़्यादा आपको करेंसी बताने जा रहा हूँ आप, ताकि आपका टाइम भी बच सके। डॉज कॉइन की हम बात करें तो यह तीन से लेकर तीन यानी थ्री से लेकर थ्री पॉइंट फाइव और सेलिंग से अगर हम बात करें तो फोर से लेकर four point five, four point five max से यहाँ जाने मार्केट थोड़ा दस या ट्वेंटी परसेंट बढ़ने लगे के चांसेस होगा, तभी ये फोर पॉइंट फाइव की प्राइस क्रॉस कर सकता है। तो फोर इसका आसानी से टारगेट हिट हो सकता है। तो बाइंग प्राइस कितनी है, थ्री पॉइंट फाइव के अराउंड आप ट्वेंटी फोर आवर्स में बाई कीजिए और फोर का टारगेट रखिए, अराउंड टेन से फिफ्टीन परसेंट का रिटर्न आ सकता है। एक्स आर पी की हम बात करें तो जैसे मैंने कहा था कि थर्टी से लेकर थर्टी टू के अराउंड बाई कीजिए और थर्टी एट फोर्टी का टारगेट रखिए। थर्टी फाइव से सेलिंग स्टार्ट होती है और फोर्टी तक मैक्सिमम जाता है, इस अराउंड सेलिंग होती है। और बाइंग का एवरेज होता है थर्टी से लेकर थर्टी टू के अराउंड। जब भी फोर्टी क्रॉस होगा तब आपका बाइंग का टारगेट रहता है थर्टी फाइव, लेकिन अभी फोर्टी क्रॉस नहीं हुआ तो थर्टी टू का वेट कीजिए, उसी प्राइस में आपको डाउन में बाय करना है। बाइनेंस कॉइन की हम बात करें तो ये देखिए फिफ्टीन के अराउंड जाना चाहिए, लेकिन ये अभी भी नहीं गया। तो बाइनेंस कॉइन का देखिए फिफ्टीन थाउजेंड बात करो तो फिफ्टीन से लेकर सिक्सटीन बाइंग प्राइस रखिए और सेलिंग अराउंड एटीन से लेकर ट्वेंटी का टारगेट रखिए, सॉरी डेफिनेटली हिट होगा। नेक्स्ट जो करेंसी वो है नेम। तो इस करेंसी का क्या है, तो मैंने बोला था फिफ्टी फाइव से सिक्सटी में सेलिंग होगी और फोर्टी फाइव से लेकर फिफ्टी में फिर से बाइंग होगी। तो ये करेंसी फिर फिर से बढ़ गई, यहाँ सेलिंग ज़्यादा होगी और यहाँ से फिर से यहाँ बाइंग होगी। तो करंट कंडीशन के हिसाब से अभी सेलिंग पॉइंट पे आ चुका है। टारगेट रखिए इसका सिक्सटी से लेकर सिक्सटी फाइव मैक्स है और बाइंग का रखिए फिफ्टी, फोर्टी फाइव से फिफ्टी का डाउन का रख सकती है आप। यहाँ तक यहाँ डाउन जाएगा और यहाँ अप जाएगा। नेक्स्ट जो करेंसी वो सब एक करेंसी का इतना कुछ नहीं है क्योंकि करंट प्राइस से भी आप बाय कर सकते हो। जैसे मैंने कहा था कि देखिए फर्स्ट हाफ में बाइंग प्राइस होती है वन फिफ्टी वन सेवेंटी के अराउंड, लेकिन ट्वेंटी फोर आवर्स की हम बात करें cryptocurrency अगर बढ़ गई तो वन सेवेंटी डाउन के हिसाब से आपको बाय करना है और वन सिक्सटी का डाउन का टारगेट रखिए, वहाँ से एवरेजिंग करिए। और सेलिंग का टारगेट जैसे मैंने कहा है वन एटी से लेकर टू हंड्रेड टेन के अराउंड आप सेलिंग कर सकते हो। Depend upon cryptocurrency market positive है या नेगेटिव है। पॉजिटिव है तो डेफिनेटली टू हंड्रेड तक आसानी से जाएगा, ज़्यादा लालच मत कीजिए, वहाँ से सेलिंग कीजिए। फिर नए दिन के लिए मैं आपको फिर से नई करेंसी बताऊंगा, क्योंकि अपने हाई पॉइंट पे अगर कोई करेंसी होती है, अगर नीचे गिरती गिरती है तो सीधा डाउन जाएगी, लेकिन आप यहाँ भी सेल करते हो तो डेफिनेटली आप प्रॉफिट कमाओगे यहाँ बाइंग से। तो आप मूवमेंट के हिसाब से प्रॉफिट कमाएगा।
जो मैं बता रहा हूँ। नेक्स्ट जो करेंसी है वो है बैट। बैट की हम बात करें तो ये यहाँ सेलिंग होगी, मैंने जैसे कहा था सिक्सटी फाइव यहाँ सेलिंग हुई। बाइंग ये देखिए यहाँ यहाँ ये फर्स्ट हाफ है और सेकंड हाफ। अभी फर्स्ट हाफ में यहाँ बाइंग होगी फिफ्टी के अराउंड और सेलिंग का टारगेट रखिए सिक्सटी के अराउंड। यानी ये देखिए बाइंग इसकी होनी चाहिए फोर्टी फाइव से फिफ्टी में फर्स्ट हाफ। फिफ्टी में रिस्क है, आप फिफ्टी से भी बाई कर सकती हो ट्वेंटी फोर आवर्स में। और टारगेट रखिए सेलिंग का सिक्सटी के अराउंड से सिक्सटी फाइव का मैक्स है। डाउन साइड का यहाँ थर्टी फाइव है, वो जो वो सेकंड हाफ में शुरू होता है। नेक्स्ट जो करेंसी है स्टेलर एक्सलम, ये देखिए स्टेलर एक्सलम में इतनी मूवमेंट है नहीं। थर्टी के अराउंड मैंने जैसे कहा था कि थोड़ा नीचे आने दीजिए, थर्टी में बाइंग कीजिए, थर्टी फाइव में सेल कीजिए, लेकिन इतनी मूवमेंट नहीं हुई तो आपके, आपको होल्ड करना पड़ सकता है। डाउन जाने के चांसेस बहुत कम है, ट्वेंटी का सबसे लोएस्ट है, वहाँ अगर जाती है तो डेफिनेटली फिफ्टी से लेकर हंड्रेड परसेंट का प्रॉफिट आपको हो सकता है, कि उतने ही बाउंस बैक हो सकता है, वही प्राइस में बोल रहा हूँ। तो यहाँ सॉरी यहाँ बाइंग होती है और यहाँ सेलिंग, तो अभी इस प्राइस में बाइंग होनी चाहिए और यहाँ थर्टी टू के अराउंड फर्स्ट सेलिंग है और सेकंड, तो इतनी मूवमेंट नहीं है। जब भी ये थर्टी के अराउंड आएगा तब आप बाई कर सकते हो, वो भी बिना किसी रिस्क के। नेक्स्ट जो करेंसी है यूनिस्वैप की हम बात करें तो ये देखिए जैसे मैंने कहा था कि टू थाउजेंड के नीचे आनी चाहिए, लेकिन अभी भी नहीं आई है। अगर ये यहाँ नीचे आती है तो यहाँ आएगी, यहाँ से बाइंग कीजिए और डेफिनेटली यहाँ और इस प्राइस में आपको सेल करिए। तो इस प्राइस में मोमेंटम क्या है, देखिए इस प्राइस में अगर बाइक हो तो डेफिनेटली बढ़ेगी, लेकिन कितना बढ़ेगी या फिर डाउन जाती है तो आपको एवरेजिंग में थोड़ी बहुत दिक्कत आ सकती है, लेकिन डाउन में आप बाय कर कर सकते हो टू थाउजेंड के अंदर, तो डेफिनेटली फिफ्टीन से ट्वेंटी फाइव के अराउंड रिटर्न आ सकती है। लेकिन एक देखिए एक या दो दिन का वेट आपको करना पड़ेगा। तो ये हो गई आज के दिन की करेंसी। अगर कोई आप आपको परेशानी या फिर किसी और करेंसी के बारे में इंफॉर्मेशन चाहिए, वो है गैस हो गई, के एन सी काइबर नेटवर्क हो गई, क्योंकि यह वज़ीरएक्स में इतनी करेंसी ही नहीं, तो आप मुझे कमेंट के ज़रिए बता सकते हो, मैं हर कमेंट का जवाब देता हूँ। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.